एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आप लोगों ने हिंदी से संबंधित वीडियो प्रोवाइड करने के लिए बोला था फ्रेंड्स हिंदी साहित्य से, तो मैं आप लोग के डिमांड पे आज हिंदी साहित्य से संबंधित 40 महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। ये सभी प्रश्न है जो किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ फ्रेंड्स, इसलिए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। मैं आपको हिंदी साहित्य से रिलेटेड आपको 200 प्रश्न का प्रैक्टिस करवा दूंगा फ्रेंड्स, इससे ज़्यादा आपको नहीं पूछेगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं फ्रेंड्स। जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार पुलिस के जो एग्जाम हो रही है फ्रेंड्स, उसमें आपको हिंदी से प्रश्न पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, पूछा जाएगा, तो आप हिंदी को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। चलिए तो फटाफट देख लेते हैं फ्रेंड्स। इस वीडियो का पहला प्रश्न आपका है कि अपभ्रंश शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो पहला का जो सही आंसर हो जाएगा पतंजलि ने किया था, ठीक है। प्रश्न नंबर एक का सही आंसर बी हो जाएगा। अपभ्रंश शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो पत-, पतंजलि ने किया था। प्रश्न नंबर दो देखें, चौरासी वैष्णव, वैष्णव वर्ण की वर, की वार्ता, ठीक है, चौरासी वैष्णव वर्ण की वार्ता किसकी रचना है? तो गेस कीजिए प्रश्न नंबर दो का जो सही आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, गोस्वामी गोकुलनाथ की रचना है। चौरासी वैष्णव वन की वार्ता किसकी रचना है? तो गोस्वामी गोकुलनाथ की है। चलिए प्रश्न नंबर तीन को देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन देखिए कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राज्य भाषा घोषित किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये जीके जीएस में भी पूछा जाता है फ्रेंड्स। तो गेस कीजिए, तो इसका सही आंसर आपका ए हो जाएगा, अनुच्छेद 343 में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया है? तो प्रश्न नंबर तीन का सही आंसर आपका ए हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर चार को देखिए कि आल्हा, आल्हा किस ऋतु में गाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर चार का सही आंसर क्या होगा? तो चार का सी हो जाएगा, वर्षा ऋतु में आल्हा गाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पांच है आपका कि बीसल देव रासो की रचयिता है। तो बीसल देव रासो की रचयिता कौन है? तो प्रश्न नंबर जो पांच है उसका सही आंसर आपका हो जाएगा बी हो जाएगा, नरपति नालह, ठीक है फ्रेंड्स, कौन हो जाएंगे? नरपति नालह। तो प्रश्न क्या था कि बीसल देवरासो के रचयिता कौन है? तो नरपति नालह। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर छह को देखें। प्रश्न नंबर छह है कि एंदुई ए एंदुस्तानी, ठीक है, की रचना की, ठीक फ्रेंड्स। तो प्रश्न नंबर छह का जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है, एंदुई ए एंदुस्तानी की रचना की गारसा द तासी, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से प्रश्न पूछा गया था इसमें। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सात को है। प्रश्न नंबर सात है आपका कि मुंडा भाषा परिवार का क्षेत्र कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर सात का आंसर गेस कीजिए। तो मुंडा भाषा परिवार का क्षेत्र कौन सा है? तो प्रश्न नंबर सात का जो आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, ठीक है, छोटा नागपुर। मुंडा भाषा परिवार का क्षेत्र कौन सा है? तो छोटा नागपुर। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर आठ को देखिए, इनमें कौन सा कवि अष्टछाप का नहीं है? इनमें कौन सा कवि है जो अष्टछाप का नहीं है? तो प्रश्न नंबर आठ का सही आंसर आपका डी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आठ का डी, रैदास है जो अष्टछाप का कवि नहीं है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ को देखें। प्रश्न नंबर नौ आपके सामने है कि अनुराग बांसुरी किसकी रचना, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो अनुराग बांसुरी किसकी रचना है? तो प्रश्न नंबर नौ का सही आंसर आपका सी हो जाएगा। चलो अगला प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न है कि नैन नाचे कहीं मुस्काए, लला फिर अयो खेलन होरी, ये काव्य पंक्ति किस कवि की है? ठीक है फ्रेंड्स, फिर से एक बार सुने कि नैन नचाए कहीं मुस्काए, लला फिर अयो आइयो खेलन होरी, ये काव्य पंक्ति किस कवि की है? तो प्रश्न नंबर दस का जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा, ठीक है, पद्माकर का है। किसकी? पद्माकर का। प्रश्न नंबर ग्यारह को देखें। प्रश्न नंबर ग्यारह है सखी वे मुझसे कह कर जाते। ठीक है फ्रेंड्स, सखी वे मुझसे कहकर जाते किस कवि की काव्य पंक्ति है? तो प्रश्न नंबर ग्यारह का जो सही आंसर आपका बी हो जाएगा, मैथिली शरण गुप्त। ठीक फ्रेंड्स, मैथिली शरण गुप्त जिन्होंने भारत भारती, साकेत, यशोधरा नामक पुस्तक की रचना की है। ठीक फ्रेंड्स, इसे भी याद रखिएगा। तो सखी वे मुझसे कहकर जाते किस कवि की काव्य पंक्ति है? तो मैथिली शरण गुप्त की है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर ग्यारह हो गया। प्रश्न नंबर बारह को देखिए फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर बारह है कि शिव शंभू के चिट्ठे, शिव शंभू के चिट्ठे के लेखक कौन है? तो प्रश्न नंबर जो बारह है इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा, बाल मुकुंद गुप्त। शिव शंभू के चिट्ठे के लेखक कौन है? तो बाल मुकुंद गुप्त। प्रश्न नंबर बारह का डी हो गया फ्रेंड्स। चलिए प्रश्न नंबर तेरह को, हाँ फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर तेरह देखें। प्रश्न नंबर तेरह है कि देश विभाजन को लेकर लिखा गया उपन्यास है। देश विभाजन को लेकर लिखा गया उपन्यास, इसका सही आंसर आपका बी हो जाएगा, झूठा सच है जो देश विभाजन को लेकर लिखा गया उपन्यास है। प्रश्न नंबर चौदह देखिए कि धातु सेन प्रसाद के किस नाटक के पात्र हैं? ठीक है, धातु सेन के बारे में पूछा जा रहा है कि धातु सेन है वो प्रसाद के किस नाटक के पात्र हैं? तो प्रश्न नंबर चौदह का जो सही आंसर आपका हो जाएगा डी हो जाएगा, स्कंद गुप्त का। ठीक है, किस उपन्यास का? तो स्कंद गुप्त का। प्रश्न नंबर पंद्रह को देखिए। प्रश्न नंबर पंद्रह है निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सा यात्रा वृत्त है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस तरह का प्रश्न आपके पूछा गया फ्रेंड्स, पूछा गया था बारह जनवरी को जो एग्जाम हुआ था। निम्नलिखित में से निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सा यात्रा वृत्त है? तो प्रश्न नंबर जो पंद्रह है इसका सही आंसर आपका ए हो जाएगा, चीड़ों पर चांदनी, चीड़ों पर चांदनी। चलिए प्रश्न नंबर सोलह को देखें। प्रश्न नंबर सोलह है कि नया ज्ञानोदय पत्रिका के संपादक कौन है? तो नया ज्ञानोदय पत्रिका के संपादक कौन है? तो प्रश्न नंबर सोलह का सही आंसर आपका बी हो जाएगा, रविंद्र कालिया। ठीक है, प्रश्न नंबर सोलह का सही आंसर बी हो जाएगा, रविंद्र कालिया। चलिए प्रश्न अब सत्रह नंबर को देखते हैं।
प्रश्न नंबर सत्रह देखिए आपके सामने है कि दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ है? दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ है? तो प्रश्न नंबर सत्रह का सही आंसर आपका बी हो जाएगा। कहाँ है? चेन्नई में है। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है कि अठारह नंबर प्रश्न की व्यंजना शक्ति का कार्य क्या है? ठीक है, तो कह रहा है व्यंजना शक्ति का कार्य क्या है, तो इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा। क्या है? मुख्यार्थ में छिपे अकथित अर्थ को व्यक्त करना, यही है जो व्यंजना शक्ति का कार्य है। प्रश्न नंबर उन्नीस को देखिए, प्रश्न नंबर उन्नीस आपके सामने है कि विखंडनवाद, ठीक है, विखंडनवाद के प्रवर्तक कौन है? तो विखंडनवाद के प्रवर्तक कौन है? तो प्रश्न नंबर उन्नीस का जो सही आंसर आपका ए हो जाएगा, देरिदा। चलिए प्रश्न नंबर बीस को देखते हैं। प्रश्न नंबर बीस है आपके सामने कि काव्य में निर्वैयक्तिकता के सिद्धांत की स्थापना किसने की? तो किसने की थी? तो प्रश्न नंबर जो बीस है इसका सही आंसर हो जाएगा आपका T S Eliot, T S Eliot ने। ठीक है फ्रेंड्स, टी एस इलियट ने किया था। ठीक है फ्रेंड्स, ये बीस प्रश्न हो गया फ्रेंड्स। अब देखिए, चूंकि इसमें जो प्रश्न छाटा हुआ है फ्रेंड्स, किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ है, तो उसमें गद्यांश था फ्रेंड्स, तो उसको मैं कट कर दिया हूँ। जो आपका स-, स-, हिंदी साहित्य से प्रश्न है उसी को शामिल किया हूँ। तो इसमें बीस प्रश्न आपका ये हो गया फ्रेंड्स। बीस प्रश्न और देखते हैं, ये भी देखिए पूछा हुआ ही प्रश्न है। तो चलिए यहाँ से देखते हैं फ्रेंड्स। तो इसमें देखिए प्रश्न नंबर एक क्या है। प्रश्न नंबर एक आपका सामने है, कह रहा है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित बोलियों में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है? तो इसमें से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है? तो देखिए अवधी, ब्रज, खड़ी बोली बोली जाती है, मैथिली है जो नहीं बोली जाती है, मैथिली आपको बिहार में बोली जाती है। प्रश्न नंबर दो को देखिए, कह रहा है पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया? ठीक है, पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया? तो प्रश्न नंबर दो का जो सही आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने। पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया? तो इसका सही आंसर आपका, आपका डी हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन को देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हिंदी को राज्य भाषा के रूप में मान्यता कब मिली? ये जीके जीएस में भी पूछा जाता है फ्रेंड्स, हिंदी में भी देखिए प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर तीन को देखें कि हिंदी को राजभाषा के रूप में मान्यता कब मिली थी? तो इसका सही आंसर है बी हो जाएगा, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। कब? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, इसलिए चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर चार को देखिए, छह ध्वनि का उच्चारण स्थान है। तो प्रश्न नंबर चार का सही आंसर आपका सी हो जाएगा, तालव्य से हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? तालव्य से। चलिए प्रश्न नंबर पांच को देखिए, प्रश्न नंबर पांच है किन रचना, किन रचनाकारों की भाषा को संग, संधा भाषा कहा गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स कि किन रचन, रचनाकारों की भाषा को संधा भाषा कहा गया है। तो प्रश्न नंबर जो पांच है इसका सही आंसर आपका ए हो जाएगा, बौद्ध सिद्ध का। किसका? बौद्ध सिद्ध का। अगला प्रश्न है कि कौन सी कृति जायसी की है, ठीक है। इसमें से पूछा जा रहा है कि कौन सी कृति जो मलिक मोहम्मद जायसी है उनकी है। तो प्रश्न नंबर छः का जो सही आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है। ये है जो कन्हावत है जो आपको मलिक मोहम्मद जायसी की कृति है। प्रश्न नंबर छः का सही आंसर सी हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर सात को देखिए। प्रश्न नंबर सात है आपके सामने कि हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को सिद्ध सामंत काल किसने कहा? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को सिद्ध सामंत काल किसने कहा? तो प्रश्न नंबर सात का सही आंसर आपका बी हो जाएगा, राहुल सांकृत्यायन ने कहा था। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि माधवाचार्य किस संप्रदाय के संस्थापक थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। माधवाचार्य किस संप्रदाय के सं, के संस्थापक थे? तो प्रश्न नंबर आठ का जो सही आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा, दैत्यवाद के थे। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जरूर याद रखिएगा। माधवाचार्य किस संप्रदाय के संस्थापक थे? तो आठ का ही होगा, दैत्यवादी संप्रदाय के संस्थापक थे। चलिए प्रश्न नंबर नौ को देखिए। प्रश्न नंबर नौ को देखें। प्रश्न नंबर नौ क्या है? तुलसीदास की रचना का संबंध ज्योतिष से है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर नौ का सही आंसर गेस कीजिए। प्रश्न फिर से एक बार देखें कि तुलसीदास की रचना का संबंध ज्योतिष से है। तो प्रश्न नंबर नौ का जो सही आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, रामजा रामाज्ञा प्रश्न से। किससे? रामाज्ञा प्रश्न से। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर दस को देखें। निम्नलिखित में से कौन कौन से रीति सिद्धि, ठीक है, रीति सिद्धि कवि हैं? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर दस को फिर से देखें कि निम्नलिखित में से कौन सी रीति सिद्धि कवि है? तो प्रश्न नंबर दस का जो सही आंसर हो जाएगा आपका बी हो जाएगा, बिहारी है जो रीति सिद्धि कवि है। अगला प्रश्न को देखें। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि हिंदी प्रदीप के संपादक थे, ठीक है, हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? हिंदी प्रदीप एक पत्रिका है फ्रेंड्स, इसका संपादक कौन थे? तो प्रश्न नंबर ग्यारह का जो सही आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, बालकृष्ण भट्ट। ठीक है, हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? तो बालकृष्ण भट्ट। चलिए प्रश्न नंबर बारह को देखिए। प्रश्न नंबर बारह आपके सामने है कि शेर सिंह का शस्त्र समर्पण के रचनाकार कौन है? तो शेर सिंह के शेर सिंह का शस्त्र समर्पण के रचनाकार कौन है? तो प्रश्न नंबर बारह का सही आंसर आपका डी हो जाएगा, जयशंकर प्रसाद हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए प्रश्न नंबर तेरह को देखिए। प्रश्न नंबर तेरह आपके सामने है। प्रश्न नंबर तेरह का रहा है कि कवि कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए, किस किसकी पंक्ति है? ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग पंक्ति है। कह रहा है कवि कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए, किसकी पंक्ति है? तो प्रश्न नंबर जो तेरह है इसका सही आंसर ये हो जाएगा, बालकृष्ण शर्मा नवीन की है। प्रश्न नंबर चौदह को देखें। प्रश्न नंबर चौदह है कि इनमें से कौन प्रश्न नंबर चौदह देखिए, इनमें से कौन नकेनवादी रचनाकार नहीं है? ठीक है फ्रेंड्स, देखिए कुछ अजीब सा शब्द है, नकेनवादी, नकेनवादी रचनाकार कौन नहीं है? तो प्रश्न नंबर चौदह का जो सही आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न नंबर चौदह का सी केदारनाथ सी है जो नकेनवादी रचनाकार नहीं है। प्रश्न नंबर पंद्रह को देखें कि हरिजन गाथा किसकी रचना है? प्रश्न नंबर पंद्रह का सही आंसर गेस कीजिए। तो हरिजन गाथा किसकी रचना है? तो नागा अर्जुन की रचना है। हरिजन गाथा देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जरूर याद रखें। हरिजन गाथा किसकी रचना है? तो नागा अर्जुन की है। चलिए प्रश्न नंबर सोलह को देखें। प्रश्न नंबर सोलह है, इनमें से कौन सी रचना कृष्णा सोबती की है? ठीक है फ्रेंड्स, इनमें से कौन सी रचना है जो कृष्णा सोबती की है? तो प्रश्न नंबर सोलह का जो सही आंसर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा। ठीक है, जिंदगी नामा बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे जरूर जरूर याद रखिएगा। जिंदगी जिंदगी नामा की रचना किसने किया था? ठीक है, तो कृष्णा सोबती, याद रखिए किसने? कृष्णा सोबती, जिंदगी नामा। प्रश्न नंबर सत्रह को देखें। प्रश्न नंबर सत्रह आपके सामने है कि ताजमहल का टेंडर किसका नाटक है? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर सत्रह का जो सही आंसर आपका हो जाएगा ए हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर सत्रह का सही आंसर ए हो जाएगा, अजय शुक्ल का। ताजमहल का टेंडर किसका नाटक है? तो अजय शुक्ल का है। चलिए प्रश्न नंबर अठारह को देखें। प्रश्न नंबर अठारह है कि अनुमतिवाद की अवधारणा किसकी है? किसकी है? तो प्रश्न नंबर अठारह का सही आंसर आपका डी हो जाएगा, शंकुक का है। ठीक है, अनुमतिवादी की अवधारणा किसकी है? तो शंकुक का है। चलिए प्रश्न नंबर उन्नीस को देखें। प्रश्न नंबर उन्नीस है कि अलंकारों को काव्य का शोभाकारक धर्म किसने माना है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। अलंकारों को काव्य का शोभाकारक धर्म किसने माना है? तो प्रश्न नंबर उन्नीस का जो सही आंसर आपका हो जाएगा बी हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर बीस को देखिए। इस वीडियो का लास्ट प्रश्न प्रश्न है फ्रेंड्स, उसमें बीस देखे थे और बीस टोटल चालीस आपका हो गया। इसी तरह से चालीस चालीस का practice set मैं आपको दो सौ प्रश्नों का करवा दूंगा फ्रेंड्स, तो आपका जो हिंदी साहित्य है वो क्लियर हो जाएगा। तो चलिए प्रश्न नंबर बीस को देखिए कि भक्ति को रस में प्रतिष्ठित करने वाले आचार्य हैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भक्ति को रस रूप में प्रतिष्ठित करने वाला आचार्य कौन है? तो प्रश्न नंबर बीस का जो सही आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, वल्लभाचार्य। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए thank you, धन्यवाद।